अभी आपकी लास्ट तीन दिन से क्लास नहीं हो रही है तो मेरी तबीयत ठीक नहीं थी। We are waiting for fire race. Okay okay, चलिए let's we start now class. और आज क्या होगा कि जो मैं आपके पास जो आपका मैथ्स क्लास थी उसके ही क्वेश्चंस मैं लेके आया हूँ। लास्ट के ये क्वेश्चंस आपके टू फिफ्टी प्लस क्वेश्चन मुझे कराने हैं तीन से चार दिन के अंदर, जो आपका बचा हुआ टाइम है, क्योंकि आपका फर्स्ट ऑफ अगस्त को एग्जाम है। उससे पहले मैं चाहता हूँ कि मैं आपका NWDA की प्रिपरेशन को, को कंटिन्यू रखूँ। उसके बाद जो बचा हुआ टाइम होगा, बचे वाला जो टाइम होगा उसमें फिर हम यूपी ट्रिपल एस सी के एग्जाम पे फोकस करेंगे। बहुत सारे बच्चों के मेरे पास कॉल आ रही है, बहुत सारे बच्चे मुझसे ये पूछ रहे हैं कि sir U P triple S C J E का, का जो आपका बैच है वो कब से स्टार्ट हो रहा है। तो it is starting on एक से दो दिन के अंदर आपका स्टार्ट हो जाएगा। तो बी पेशेंस अबाउट it, ज़्यादा कॉल ना करें, हो जाएगा वो भी आपका स्टार्ट और आप सब उसको देख सकते हैं। ठीक है, उसमें बेसिकली हम क्या करेंगे, क्रैश कोर्स पे ज़्यादा काम करेंगे कि क्रैश कोर्स हम एक लेके आए हैं, क्योंकि दो महीने का टाइम बचा हुआ है आपके पास, क्योंकि दोनों वैकेंसी आई है आपके पास, दो हज़ार सोलह की भी आई है, अट्ठारह की भी आई है। तो पहले आपको अट्ठारह पे फोकस करना है। उसके लिए हमने क्रैश कोर्स लॉन्च किया है, वो आ जाएगा आपका एक दो दिन में। इसमें क्या होगा, सब क्वेश्चंस की, की जो का सोल्यूशन है उस पर हम काम करेंगे और थ्योरी पे काम करेंगे और आपके फॉर्मुला रिविजन पे काम करेंगे। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जल्दी जवाब देंगे। बिल्कुल देखो क्या है कि आपकी जो प्रिपरेशन है वो आपके लास्ट मोड पे काम कर रही होगी and you have to develop कि आप कैसे क्वेश्चन को जवाब देते हैं। चलिए आंसर बताएंगे, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। बोला गया आपसे as per the modification class of road system by the third road development plan nineteen eighty one जो लखनऊ में हुआ था, इसको हम बोलते हैं। देखो ट्वेंटी ईयर रोड प्लान आपके तीन बार हो चुके हैं। सबसे पहले कहाँ पे हुआ था, नागपुर में, सेकंड हुआ आपके बॉम्बे में और थर्ड आपका हुआ लखनऊ में। तो लखनऊ जो रोड प्लान था जो नाइनटीन एटी वन से टू थाउजेंड वन के बीच में लाई किया गया, उसमें आपके पास कौन कौन से नेटवर्क्स में काम किया गया। तो क्या हुआ है कि इसमें आपकी जो रोड है उनको उन्होंने तीन आ, तीन पार्ट में डिवाइड किया। इसको हम बोलते हैं प्राइमरी सिस्टम। क्या किया उन्होंने, उन्होंने आपके प्राइमरी सिस्टम में इसको डिवाइड किया, that is primary system में इसको डिवाइड किया, सेकेंडरी सिस्टम में इसको डिवाइड किया, सेकेंडरी सिस्टम में इसको डिवाइड किया, और थर्ड जो है वो आपके टर्सरी सिस्टम में इसको डिवाइड किया। तो जो आपका प्राइमरी सिस्टम होता है उसमें हम आपके एक्सप्रेसवे और नेशनल हाईवे पे काम करते हैं। इस पे काम करेंगे, ठीक है। चलिए, तो क्या है आपके पास, ये ये आपके प्राइमरी सिस्टम की बात करेंगे तो उसमें आपका एक्सप्रेस वे आया है और नेशनल हाईवे आया है, और सेकंड वाले में जो आया है वो आपका स्टेट हाईवे और आपके major district road, state highway और मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड के बारे में बात की गई है। और टर्सरी सिस्टम के अंदर हम अदर डिस्ट्रिक्ट रोड और विलेज रोड पे काम करते हैं। तो ये सब काम के बारे में बताया गया कि इसमें आपके थर्ड रोड प्लान में, एंड डी इसका आंसर फॉर this question, D आपका करेक्ट आंसर है। ठीक है, कोई बच्चे इसका आंसर ए बता रहे थे, बट they answer D इसका आंसर फॉर this question. ठीक है, अरे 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 भाई, हम्म चलिए, a Beckelman beam deflection method is used for. जो आपका बैकलमैन बीम डिफ्लेक्शन मेथड होता है वो आप कहां पे यूज करते हैं, जवाब दीजिए सर। क्वेश्चन में प्राइमरी पूछा है, अच्छा प्राइमरी पूछा है क्या? The modification class system, the road in the country under primary system road network consist of. अच्छा प्राइमरी की बात की गई है तो D is not correct answer, correct answer रहेगा फिर ए, ठीक है, ए आपका करेक्ट आंसर रहेगा क्योंकि यहाँ पे प्राइमरी की बात की गई है। क्वेश्चन में आपसे साफ साफ बोला गया है कि प्राइमरी सिस्टम के अंदर आपकी कौन कौन सी रोड आएगी, तो एक्सप्रेसवे और नेशनल हाईवे आएगा। हंड्रेड परसेंट करेक्ट, ठीक ठीक ठीक, thank you for correcting me. चलिए बैकलमैन बीम डिफ्लेक्शन मेथड की बात करो, देखो क्या होता है। बैकलमैन डिफ्लेक्शन मेथड जो हम यूज करते हैं वो आपका फ्लेक्सिबल पेमेंट में यूज करते हैं। फ्लेक्सिबल पेमेंट में क्या होगा कि आपके पास क्या होगा कि रोड के ऊपर एक तो व्हील लोड आएगा, ठीक है, और ऊपर से जो आपका एक्स्ट्रा ओवरबर्डन लोड है वो आएगा। अब क्या होता है कि जब भी हम आपके फ्लेक्सिबल पेमेंट को डिस्क्राइब करते हैं तो ये जो लोड है ये आपके सबग्रेड पे जाता है। क्या जाएगा लोड? लोड आपके सबग्रेड पे जाएगा। तो उस सबग्रेड के लोड को डिस्क्राइब करने के लिए हम फ्लेक्सिबल ओवरले बनाते हैं। क्या बनाएंगे? फ्लेक्सिबल ओवरले बनाएंगे, और यह फ्लेक्सिबल पेमेंट का पार्ट होता है। तो बैकलमैन जो बीम डिफ्लेक्शन मेथड होता है वो आपको ये बताता है कि यदि आपने ऊपर से व्हील का लोड लगाया और ऊपर से आपके पास एक्स्ट्रा लोड लगा तो आपके सबग्रेड पे उसका क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो that is a load classification in the case of flexible pavement, और ओवरले भी फ्लेक्सिबल होना चाहिए तभी हम काम कर पाएंगे, ठीक है। तो एग्जाम क्या होगा, आंसर रहेगा आपका A and A is answer for this question. ये बोल रहे हैं कि सर मैंने वैक्सीन नहीं लगवाया, क्या मुझे एग्जाम में बैठने देंगे? तो भाई साहब मुझे नहीं पता ये बात को कि आपको एग्जाम में बैठने देंगे या नहीं बैठने देंगे, ठीक है। बट क्या है कि अभी कोई ऐसा क्राइटेरिया तो आया नहीं है। चलिए चलो बताइए आंसर क्या होगा। The width of carriageway various classes of road standardization by the Indian Road Congress for two lane without raise curve. अब देखो क्या होता है, यदि मैं आपके पास टू लेन की बात करूं, टू लेन की बात करूं और ये आपका क्या है, विदाउट कर्व है, विदाउट कर्व, और यदि मैं आपके टू लेन की बात करूं और ये आपका विद कर्व है, तो यहां पे क्या होता है, ये आपका विदाउट कर्व सेवन मीटर होता है, ये आपका सेवन पॉइंट फाइव मीटर होता है। और सिंगल लेन के लिए ये वैल्यू क्या होगी आपके पास विड्थ की, वो आपकी three point seven five metre होती है, ठीक है। यदि मैं आपके पास बोलूं कि मल्टी लेन के लिए क्या होगी, मल्टी लेन के लिए बता दो और इंटरमीडिएट लेन के लिए बता दो, ये दो वैल्यू भी आपको बतानी है आपके कमेंट सेक्शन में कि इंटरमीडिएट लेन के लिए और मल्टी लेन के लिए आपकी जो विड्थ होती है वो क्या क्या होती है। कोई बच्चे बोले सर सिलेबस में नहीं है, ठीक है, एग्जाम एक नहीं आ रहा है, बहुत सारे एग्जाम आ रहे हैं, तो कुछ चीजें साथ में लेके चल रहा हूं, तो आप जो जो आ रहा है उसको देख लेना एक बार। बोलिए।
हाँ हाइड्रोलॉजी भी लाया हूँ। मल्टी लेन के लिए three point seven five, intermediate lane के लिए फाइव पॉइंट फाइव। देखो यदि मैं इंटरमीडिएट लेन की बात करता हूँ तो पाँच पॉइंट पाँच मीटर की एक लेन होती है, और मल्टी लेन के लिए हम क्या करते हैं three point five metre पर लेन पे काम करते हैं, पर लेन पे काम करेंगे। You have to understand all this things, ठीक है। saurab sir कब आएंगे? वैसे saurab sir आए हुए हैं, बट क्या है कि उनके पास टाइम नहीं है, वैसे लेके आऊंगा। उनकी एक शॉर्ट वीडियो बनाई है, दिखाता हूँ मैं आपको। कहीं नहीं गए हैं ना कहीं छोड़ के गए हैं, बच्चे बोल रहे हैं छोड़ दिए कोचिंग ही। विदाउट रेस्ड कर्व, तो विदाउट रेस्ड कर्व क्या होगा? बी होगा, एंड बी इसका आंसर फॉर this question. चलिए ये बताइए, the scour velocity of stream the, अब क्या है कि आपका इरिगेशन भर भर के आ रहा है एग्जाम में, तो इरिगेशन क्वेश्चन जरा ध्यान से करेंगे, ठीक है। आशुतोष कुमार जी बहुत बहुत स्वागत है आपका एग्जाम में, उनसे मिलवा दो। चलो, the scour velocity of stream, the average velocity, velocity of uh, maximum velocity at any time during the year, velocity which can move the particles to bad materials, velocity at which the highway bridge is liable to damaged. तो क्या होता है, जो स्कोर वेलोसिटी होती है कौन सी होती है? स्कोर वेलोसिटी वो वेलोसिटी होती है that is a minimum velocity की बात करते हैं कि वो मिनिमम वेलोसिटी जिसमें क्या हो कि आपके पास जो बैड पार्टिकल्स होते हैं, ये जो आपके पास क्या होगा, मान लो क्या है, आपने एक आपने एक कैनाल बनाया और वो भी कौन सा अर्दन कैनाल है, तो क्या होगा, ये आपके एक मटेरियल का बना होगा। अब ये जो अर्दन कैनाल है that is called the earthen canal, तो इस अर्दन कैनाल में जो आपके पास यहाँ पे मटेरियल रखा हुआ है, इस मटेरियल को बहा के ले जाए, तो that is called the scour velocity. And इस स्कोर वेलोसिटी से हम क्या करते हैं, इसकी डेप्थ को कैलकुलेट करते हैं, जो आपने फॉर्मूला पढ़ा था one point three five Q square by F की पावर वन बाई थ्री, क्या पढ़ा था ये वाला फॉर्मूला। तो क्या होता है, यहाँ से हम आपके डेप्थ ऑफ स्कोर, जो स्कोर की डेप्थ है वो कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो क्या होगा, पार्टिकल क्या करता है, ये स्कोरिंग कर देता है। सिल्टिंग क्या होती है, बैठ जाती है, यहाँ पे स्कोरिंग हो रही है, तो स्कोरिंग एक बड़ा रोल प्ले करता है। एंड सी is answer for this question. ये करिए, नेक्स्ट करिए, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जवाब दीजिए। अभी हम क्या करेंगे, कुछ दिन बाद यूपी ट्रिपल एस सी और डिफरेंट टाइप के एग्जाम को साथ में लेके चलेंगे, ठीक है। तो जो क्वेश्चन प्रैक्टिस है उसका कोई अलग से बैच नहीं बना रहे हैं हम, क्वेश्चन प्रैक्टिस का वो यूट्यूब पे होगी, रोजाना होगी। अभी से आप प्रैक्टिस करेंगे रोजाना एक डेढ़ घंटे, दो दो घंटे, तभी आपकी तैयारी अच्छी हो जाएगी। तो आप कहीं पे आपको कोई कोर्स की बात नहीं करनी है यहाँ पे, फॉर the question practice यहीं पे होगी। बस अच्छे क्वेश्चंस होंगे, लेवल क्वेश्चंस होंगे जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक। बस एक बार आपका सिलेबस जो है वो आपको मिल जाए कि सिलेबस क्या है। चलिए क्वेश्चन में आपसे बोला गया है the maximum tolerance in overall length of the twenty metre and in thirty metre metric chain should be respectively. यदि मैं ट्वेंटी मीटर चैन की बात करता हूं तो देखो क्या होता है, ये टॉलरेंस की बात करता है कि आपकी जो लेंथ है उसके अंदर कितना कितना टॉलरेंस आप रख सकते हैं, ठीक।
क्या बोल रहे हैं? चलिए पहले पढ़ाई कर लो फिर बाद में। तो क्या करेंगे हम, यदि मैं आपके पास बीस मीटर चैन की बात करता हूं तो ये आपका प्लस माइनस के पांच एम एम होता है, और तीस मीटर में ये आपका प्लस माइनस के आठ एम एम का टॉलरेंस हम रखा जाता है जब भी आप क्या करेंगे, चैन की मैट्रिक चैन को डिस्क्राइब करते हैं। And this is standard value, you have to learn about it. चलिए, a closed contour line with the one or more higher value contour inside it represent a hill, depression, cliff or valley. हाँ जी, बोलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? बोला गया आपसे close contour line with the one or more higher value contour inside. तो आपको देखो हमेशा डायग्राम से ध्यान रखो। अब डायग्राम मान लो क्या है कि मेरे पास ये क्या है, मेरे पास हिल है। अब यदि मैं यहाँ पे आपके एलिवेशन की बात करूंगा तो हम वर्टिकल एलिवेशन की बात करते हैं, तो ये वैल्यू तो हमेशा बड़ी होगी ना, और जैसे जैसे आप नीचे आओगे तो वैल्यू कम होती जाएगी। तो वैल्यू जब आपकी कम होती जाएगी तो that value is this, तो क्या होगी, ये वैल्यू आपकी बढ़ती जाएगी। तो that means ये आपकी यदि एक सौ पाँच है तो ये वैल्यू आपकी एक सौ दस एक सौ होगी। तो क्या होगा, इनसाइड वैल्यू बढ़ रही है, that is called the hill. और इसका उल्टा क्या होता है, इसका उल्टा ही आपका डिप्रेशन होगा। ठीक है, तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर हो जाएगा a hill and A is answer for this question, यदि आपकी हायर वैल्यू इनसाइड की रिप्रेजेंट कर रहा है तो। ठीक है, फिर क्लिफ क्या होता है, क्लिफ क्या होता है बताएंगे जरा कोई मुझे? जो सी ऑप्शन में क्लिफ लिखा हुआ है वो क्या होता है? हाँ, जैसे राहुल देव पूछ रहे हैं सर क्लिफ क्या होता है, फिर <clears throat> बताओ यार, अपने आप बताओ। अब चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है। क्लिफ होता है आशिक का अड्डा। इतना मारूंगा तुम्हें आशिक बना दूंगा अभी। ओके ओके ठीक है ठीक है, मेरी थोड़ी तबीयत खराब थी तो इसलिए मैं आ नहीं पाया। जो बच्चे पढ़ते हैं कोर्स में उनको पता होगा, मैं कहीं भी क्लास ले रहा हूँ। ये बताओ आशिक का अड्डा बता रहे हैं, इनको आशिकी करवा लो बस। The line joining the point of equal dip. अब देखो क्या होता है, डिप आपका वर्टिकल एंगल होता है जो आपके अर्थ सरफेस से बनता है। अब जो आपके अर्थ सरफेस से बनेगा ये आपका डिप रहेगा, और यहाँ पे क्या होता है, that is called your equator part and your pole part. ये क्या आपके पास, ये आपका पोल पार्ट है। तो ये जो रेस जाती है वो आपके ऐसे जाती है और यहाँ पे नाइन डिग्री का एंगल बनाएगी आपके पोल पर। ठीक है, पोल पे क्या बनाएगी, पोल पे आपका नाइन डिग्री का एंगल बनाएगी। तो क्या होगी यदि मैं बोलूं कि आपका डिप सेम है तो क्या बोलेंगे उसको, बोलिए आंसर क्या है इसका? तो हम क्या बोलेंगे उसको, उसको हम बोलते हैं आपकी isoclinic line. This is called the isoclinic line and D is answer for this question. यदि जीरो होता तो हम बोलते हैं एक्लिनिक लाइन, और ये क्या होता है, ये आपका होता है same declinations. This is called same declination की बात करते हैं। और डिक्लिनेशन क्या होता है, हमेशा आपका हॉरिजॉन्टल एंगल रहेगा, सेम डिक्लिनेशन रहेगा, और यहाँ पे आपका जीरो डिक्लिनेशन रहेगा, that is zero declination. तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? आंसर हो जाएगा डी एंड डी इसका आंसर फॉर this question.
ਤੁਹਾਡੀ बुक कब आ रही है? यार टाइम लगेगा, मेरी तबीयत खराब हो जाती है, मैं क्या करूं। The magnetic bearing of the sun at noon is one seventy-eight degree. The magnetic declinations at the places. ये पूछ रहा है कि आपकी जो मैग्नेटिक बियरिंग है सन की नून पे वो आपका एक सौ अठहत्तर डिग्री है, then the magnetic declination कितना होगा। अब देखो क्या होता है, मैं भी सीखना चाहता हूँ पंजाबी, वैसे पंजाबी मस्त लगती है सुनने में, कोई सिखा दो यार मुझे भी। देखो यदि मैं बात करता हूँ, देखो यहाँ पे मेरे पास क्या होगा, that is called your true north and this is called your true south. अब देखो क्या होगा, जब भी नून की बात करेंगे तो सन आपका यहाँ पे रहेगा, सूरज हुआ मध्यम और चांद ढलने लगा, चांद ढलने या जलने लगा, मैं तो गाने भी उल्टे उल्टे गाता हूँ। चलिए अब बात करेंगे, देखो क्या होगा, यदि मैं आपके मैं मान करता हूँ कि मेरे पास मान लो ट्रू नॉर्थ मेरे पास ये है और मैग्नेटिक नॉर्थ मेरे पास ये है, ठीक है, और जो मेरे पास बियरिंग मैग्नेटिक बियरिंग का मेरे पास एंगल दिया हुआ है एक सौ अठहत्तर डिग्री दिया हुआ है, तो एक सौ अठहत्तर का मतलब ये है कि आपको डब्ल्यू सी बी दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है? डब्ल्यू सी बी की बात की गई है, क्योंकि यदि आपका क्वाड्रेंटल बियरिंग होता तो एक सौ अठहत्तर डिग्री तो आ नहीं सकता वहां पे, क्या होगा वहां पे एक सौ अठहत्तर डिग्री तो आएगा ही नहीं। तो ध्यान रखें इस बात को कि यहाँ पे जो मैग्नेटिक नॉर्थ से आपके पास एंगल होगा that is your one seventy eight degree angle. अब यदि मैं आपके पास डिक्लिनेशन की बात करूं तो ये डिक्लिनेशन क्या हो जाएगा मेरे पास, this is two degree declination, और ये क्या है मेरे पास, ये आपका ईस्ट में है क्योंकि ये आपका नॉर्थ है तो ये ईस्ट हो जाएगा, ये आपका साउथ है तो ये आपका वेस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यदि मैं डिक्लिनेशन की बात करूंगा तो that is two degree east आपका आंसर रहेगा एंड बी is answer for this question, B आपका करेक्ट आंसर है। बात समझ सभी को? इन्हें पढ़ लो यार, पढ़ लो, मस्ती भी करते रहो पर पढ़ते भी रहो। अब देखो, if a lower clamp is tightened and the upper clamp is loose, then the theodolite may be turned with the relative motion between the vernier and graduate scale of the lower plate. अब ये क्वेश्चन काफी बढ़िया तरीके से आते हैं एग्जाम में, और मैंने एक वीडियो डाली हुई है थियोडोलाइट की, जिसने नहीं देखी है प्लीज गो थ्रू। थियोडोलाइट की पूरी वर्किंग मैंने आपको समझाई है एक, एक वीडियो के अंदर, तो जिन्होंने नहीं देखी है प्लीज वॉच it, जाके आज देखिए उसको, उससे आपके जो सारे सारे कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाएंगे कि कैसे आप थियोडोलाइट में डिफरेंट टाइप की वर्किंग करते हैं। अब देखो क्या होता है यहाँ पे, यहाँ पे मेरे पास क्या होता है कि देखो ये मेरे पास लोअर प्लेट है, इसे क्लैंप रहेंगे, अपर प्लेट मेरे पास वर्नियर क्लैंप होता है। अब ये दोनों ऐसे जुड़े हुए हैं, तो लोअर प्लेट होती है और अपर प्लेट होती है। मान लो क्या है, लोअर प्लेट को आपने फिक्स किया, अपर प्लेट को छोड़ दिया, तो क्या होगा, इन दोनों के बीच में रिलेटिव मोशन हो सकता है। क्या हो सकता है दोनों में, दोनों के बीच में आपका रिलेटिव मोशन हो सकता है। ध्यान रखिए इस बात को, there is a relative motion between the vernier and the graduate scales of the lower plate and A is answer for this question. देखो क्या है कि यूपी ट्रिपल एस सी की बात कर रहे हैं बच्चे, तो मैं बोल देता हूँ, बार बार मत बोलिए। देखो क्या होता है यहाँ पे आपके, यदि आप यूपी ट्रिपल एस सी के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो देखो बहुत सारी चीजें हैं कि बच्चे बोलते हैं कि सर गुप्ता करें ना करें, तो हाँ यहाँ पर आपको गुप्ता भी करनी पड़ेगी।
देखो क्या है कि आपके एग्जाम जो आया है वो आपका पांच से छह साल में एक बार हो रहा है, तो ये समझ जाओ आपको कि कुछ भी चीज छोड़नी नहीं है, गुप्ता करके जाइए, ठीक है। और जो बुक्स हैं उस पर भी हम काम करेंगे, क्वेश्चन पे काम करेंगे, क्वेश्चन प्रैक्टिस पे काम करेंगे। जो आप आपके एग्जाम आ रहे हैं आजकल वो उस पर काम करेंगे, जो यूपी में एग्जाम हो चुके हैं यूपीपीएससी के उस पर भी हम काम करेंगे। लेकिन आपको क्या है कि छोड़ना नहीं है कुछ भी इस बार, क्योंकि क्या होगा कि आपने कुछ छोड़ दिया तो हो सकता है कि आपके एग्जाम में वो ना आए, ठीक है, और आपको दिक्कत हो जाए बाद में। तो प्लीज सब कुछ करेंगे, बस थोड़ा सा पेशेंस रखिए। चलिए करिए, total station is used for, चलो वो भी करा देंगे। देखो फाइव थाउजेंड तो बकवास क्वेश्चन है, उसमें फाइव थाउजेंड वही बार बार रिपीट कर रखे हैं, जो अच्छे हैं वो करवा देंगे हम, है ना। चलिए क्वेश्चन में आपसे बोला गया total station is used for the remote object height determination, establishing the horizontal control, establishing the vertical control, all of the above. बोलिए आंसर क्या है इसका? टोटल स्टेशन कहाँ पे यूज किया जाता है? Total station is a very smart station. उसमें क्या होता है, उसमें आप कभी भी क्या करेंगे, मान लो मेजरमेंट करना है तो हॉरिजॉन्टल वर्टिकल डिस्टेंस को कहीं भी किसी भी पॉइंट पे चैन के थ्रू नहीं मेजरमेंट करेंगे। It is a automatic device and you have to work on this. तो क्या होता है, रिमोट ऑब्जेक्ट होती है, हाइट डिटरमाइन कर सकता है, हॉरिजॉन्टल कंट्रोल भी कर सकता है और वर्टिकल कंट्रोल दोनों कर सकता है। तो आंसर करेगा डी एंड डी इसका आंसर फॉर this question. तो क्या होता है, टोटल स्टेशन आपका आजकल यूज किया जाता है फील्ड में, पर ये क्या है, ये बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव मेथड वो इंस्ट्रूमेंट है, तो ज्यादा लोग यूज नहीं करते हैं। चलिए, sensitivity of level tube increase with. अब बताओ जो सेंसिटिविटी ऑफ बबल ट्यूब होती है, ये लेवल ट्यूब क्या है, बबल ट्यूब ही है। बबल ट्यूब जो आप यूज करते हैं उसकी जो सेंसिटिविटी है, अब क्या है कि NWDA में आपका जो सर्वेंग है वो लिखा हुआ है अच्छा खासा कि पंद्रह क्वेश्चन आएंगे आएंगे, तो you have to work on this. बोलिए आंसर बोलिए क्या है? A increase in radius of curvature in the bubble tube, smooth of the finish of the inner surface of the bubble tube. आपकी सेंसिटिविटी ऑफ बबल ट्यूब कैसे डिस्क्राइब करते हैं? देखो यदि मैं आपके किसी एक पार्ट पे काम करूं तो that is angle is alpha, that radius is r and this is number of division. तो यदि मैं अल्फा की बात करूं तो अल्फा मेरे पास क्या होगा, alpha into r that is equals to N D. तो alpha equals to N D by r हो जाता है क्या? ठीक है। अब क्या होगा मेरे पास, यदि मैं आपके पास यहाँ पे आर की वैल्यू को मैं क्या करता हूं, यदि मैं आपके आर की वैल्यू को बढ़ाता हूं तो जो मेरे पास अल्फा की वैल्यू है वो कम आएगी, और अल्फा की वैल्यू कम आती है, ये क्या होगा, यदि आप इसको कन्वर्ट करना चाहो सेकंड में तो two zero six two six five से मल्टीप्लाई कर देंगे आप, तो क्या होगा, ये आप, आपका जो आंसर आएगा वो सेकंड में आ जाएगा। तो जितना आपके अल्फा की वैल्यू कम आएगी उतनी आपकी जो सेंसिटिविटी है वो बढ़ी हुई आती है कि एक दो एम एम के डिवीजन करने के लिए आपकी बबल ट्यूब को कितना मूवमेंट करना पड़ा। तो क्या होगा, यदि आपके पास क्या होगा, यदि आपकी रेडियस ऑफ कर्वेचर ज्यादा होगी तो अल्फा कम आएगा और कम टाइम लगेगा उसको दो दो एम का डिवीजन करने के लिए।
ठीक है, तो क्या होगा यहाँ पे जो आपका आंसर रहेगा कि an increase in the radius of curvature of the bubble tube, सही बात है। दूसरा स्मूथनेस ऑफ फिनिश, यदि आप स्मूथनेस कर देंगे आपके बबल ट्यूब के अंदर तो फ्रिक्शन नहीं होगा, फ्रिक्शन नहीं होगा तो क्या होगा कि दो एम एम का डिवीजन, दो एम एम क्यों बोल रहा हूं मैं, क्योंकि देखो क्या होता है जब भी हम स्पेसिफिकेशन करते हैं तो जो हम नंबर ऑफ डिवीजन लेते हैं, ये डिवीजन ये हम टू एम एम पे काम करते हैं, ठीक है, टू एम एम का पर सेकंड पे काम करते हैं कि टू एम एम पर सेकंड पे इतना डिवीजन होना चाहिए, ठीक है। क्या बोल रहे हैं, मूर्ति एंड सूद करना चाहिए, हाँ अच्छी बुक है वो भी, मैंने देखी है उसको बुक को भी, ठीक है। मुझे मतलब कुछ बच्चे भेज देना यदि आपको लगता है ना कि this is book and this questions are very very good, तो प्लीज मेरी आ, मेरा इंस्टा आईडी लिख लो आप, या मेरे पास जो चैनल है एग्जाम वो वाला टेलीग्राम वाला, उसमें मुझे भेज दिया करो यार सब, ठीक है, उससे आपको ही फायदा होगा, है ना, मैं उतने अच्छे क्वेश्चन करवा पाऊंगा आपको। everexam, या ये मेरे पास है अवनीश शर्मा सिविल के नाम से मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, अवनीश शर्मा सिविल, वहां भेज दिया करो यार क्वेश्चंस, ठीक है। क्योंकि क्या होता है देखो दो चीजें होती हैं, आप डॉक्टर के पास जाते हैं, मेरी सिंपल बात सुन, सुन लो सम, ठीक है, आप डॉक्टर के पास जाएंगे, डॉक्टर के पास जाएंगे तो आप क्या करेंगे, एक तो डॉक्टर आपको खुद बीमारी बताएगा तो उसका ज़्यादा पैसा लेगा, एक आप बता दो डॉक्टर की मुझे ये बीमारी है तो अच्छे से काम कर पाएगा ना। आप ये बता दो कि मुझे इस क्वेश्चन में दिक्कत है, मुझे यहाँ दिक्कत आ रही है, मुझे वो दिक्कत आ रही है, तो we will deal it, और आप उस पर अच्छे से काम कर पाएंगे। और ये तरीका होता है पढ़ने का कि आपको जो दिक्कत आ रही है वही आपकी दूर हो जाए, ठीक है। मैं कर, मैं करवा दूंगा, आप लोग ज्यादा बुक के चक्कर में मत पढ़ो, मैं अच्छे क्वेश्चन सब जगह करवा दूंगा। देखो कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि जो अल्फा की वैल्यू है वन अपॉन are है, अरे जो ये आर है ना ये रेडियस ऑफ कर्वेचर है, वन अपॉन are आपका कर्वेचर होता है, वन अपॉन are आपका कर्वेचर होता है, और जितना अल्फा की वैल्यू आपकी की घटती है उतनी आपकी सेंसिटिविटी बढ़ती है, उतनी आपकी सेंसिटिविटी बढ़ेगी। ये बात आप ध्यान रखो, यदि आपने पढ़ा है इसके बारे में अच्छे से तो आपको पता होगा ये बात, ठीक है। तो आप ध्यान रखिए इस बात को, यदि मैं आपके पास स्मूथनेस ऑफ फिनिश करता हूँ सरफेस पे तो आपकी सेंसिटिविटी बढ़ जाती है, दोनों ऑप्शन सही है and both are correct and C is answer for this question. जल्दी करते हैं, ये करिए, जल्दी जल्दी करिए क्विकली। बच्चे बोल रहे हैं सर हमारा पेपर है उसके बाद करवा लेना जो करवाना। देखो the if the intercept of the vertical staff observed was zero point seven five, आपको वर्टिकल इंटरसेप्ट दिया हुआ है, ठीक है, from a tachometer with the line of sight horizontal fitted with the analytical lens, the horizontal मतलब आपको एस दिया हुआ है, यदि आपको वर्टिकल इंटरसेप्ट दिया हुआ है that means आपको zero point seven five metre आपको एस दिया हुआ है, और बोल रहा है कि ये आपका फिट है एनालिटिकल लेंस के साथ। तो this is analytical lens में क्या होता है, जो आपका डी का फॉर्मूला होता है D equals to K S plus K C, उसमें जो आपका सी रहेगा इसको हम बोलते हैं additive constant, this additive constant is zero. जो आपका एफ प्लस के डी होता है इसकी वैल्यू को हम जीरो पुट करते हैं एनालिटिकल लेंस के अंदर, क्योंकि ये एफ और डी दोनों एक दूसरे के इनवर्स में बनते हैं, इनवर्स में बनेंगे दोनों जीरो हो जाएंगे, तो ये क्या हो जाए, ये आपका जीरो हो गया, तो ये तो कट ही गया। अब डी इक्वल्स टू के की वैल्यू क्या होती है, हंड्रेड रहेगी, and that equals to zero point seven five, zero point seven five रहेगा तो कितना हो जाएगा, this is seventy five, seventy five metre हो गया, and C is answer for this question. Simple था क्या, पर ध्यान रखना है कि एनालिटिकल लेंस की बात की गई है। चलो ये करिए, अच्छा क्वेश्चन है, काफी अच्छा क्वेश्चन है।
काफी अच्छा क्वेश्चन है, this is very interesting question. करिए, ये लिखा हुआ है आपका in a typical compaction curve as indicate the diagram point A and B have a dry density आपको दी हुई है इतना, the most, this is not mot, this is most appropriate statement from the following. आपको क्या है, जब आप ये कर्व करते हैं, ठीक है, जो आप ये वाला कर्व को यूज करते हैं, इसमें गामा डी यहाँ पे दिया हुआ है और आपका मॉइस्चर कंटेंट यहाँ पे दिया हुआ है। तो यहाँ पे मैंने दो पॉइंट ए और बी को डिस्क्राइब किया। तो ये जो ए पॉइंट है बी पॉइंट है, ये पूछ रहा है कि ए पॉइंट पे आपका स्वेलिंग ज्यादा होगी या बी पॉइंट पे स्वेलिंग ज्यादा होगी, या श्रिंकेज ए पे ज्यादा होंगे या बी पे ज्यादा होंगे। ध्यान से पढ़िए क्वेश्चन क्या हो सकता है, आंसर बताइए क्विकली। अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आने लायक क्वेश्चन है। तो क्या होगा, आपको पता है कि यहां से जब आप इस वाले पॉइंट से यहां तक जा रहे हैं तो आपका जो मॉइस्चर कंटेंट है वो बढ़ रहा है और गामा डी आपकी अचीव हो रही है यहाँ पे। तो यदि आपका गामा डी यहाँ पे अचीव हो रहा है कितने पे, ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट पे, तो यहाँ पे स्वेलिंग के चांसेस हो सकते हैं, क्योंकि क्या है वाटर कंटेंट अभी कम है तो वाटर कंटेंट बढ़ेगा, तो ए पॉइंट पे आपकी स्वेलिंग होगी, ए पॉइंट पे आपकी स्वेलिंग होगी। लेकिन क्या है उसके बाद ये आपका वेट साइड होता है ऑप्टिमम हो जाएगा। This is part is wet side of optimum. क्या है मेरे पास ये ये आपका वेट साइड ऑफ ऑप्टिमम है। यदि आपका ये wet side of the optimum है तो इसका मतलब ये हो गया कि यहाँ पे पानी की मात्रा बहुत ज्यादा है, तो यहाँ पे आपको श्रिंकेज के चांसेस बढ़ सकते हैं। तो that is a shrinkage part, क्योंकि वहां पे पानी की जो रिटेंटिविटी है वो काफी कम है और पानी आपका बहुत ज्यादा अवेलेबल है, तो यहाँ पे श्रिंकेज होने चाहिए, यहाँ पे आपके श्रिंकेज होने चाहिए और वहां पे आपके स्वेलिंग होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे वाटर कम है, वाटर को बढ़ाना पड़ेगा, तो वॉइड्स के अंदर पानी आएगा तो बढ़ेगा पानी, बढ़ेगा तो स्वेलिंग ज्यादा होगी यहाँ पे। तो आंसर क्या है इसका, ए एंड ए इसका आंसर फॉर this question, कि ए पे क्या बोल रहा है, मोर स्वेलिंग पोटेंशियल है, less shrinkage upon the moisture variation compare to the B. तो अच्छा क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आ सकता है। चलिए ये करिए, ये क्या पूछ लिया, ये ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम में आते हैं, तो देख लो जरा ध्यान से। Following are the statement about the major difference between the Terzaghi analysis T and the Meyerhof analysis M of the bearing capacity. ये क्या आ गया क्वेश्चन? अब देखो बोला गया आपसे T is for a homogeneous and isotropic soil but account for non isotropy. M जो है वो आपका नॉन आइसोट्रोपिक सॉइल के लिए होता है। देखो आपने दो तरह की थ्योरी पढ़ी होगी, एक पढ़ी होगी आपने टेरज़ागी एनालिसिस, जो टेरज़ागी ने सबसे पहले आपके फाउंडेशन के बारे में बताया था, और दूसरा आपके मेयरऑफ ने बताया था। तो मेयरऑफ ने क्या किया था, मेयरऑफ ने आपके डिफरेंट टाइप के shape factor, inclination shape factor, depth का और आपके विड्थ का, इन सब के शेप फैक्टर पे काम किया था। लेकिन टेरज़ागी ने कोई भी शेप फैक्टर पे काम नहीं किया था। इनमें आपने क्या किया था, जो आपका कॉन्सेंट्रिक लोड है उस पर काम किया, और इसमें आपका इसेंट्रिक लोड पे भी काम किया, इसेंट्रिक लोड पे भी यहाँ पे काम चल जाता है, और यहाँ पे आपका कॉन्सेंट्रिक लोड होगा। तो बताइए मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर कौन सा होगा? ठीक है सोन आ, सोनल लाल कुमार जी कुछ करना कुछ करते हैं, आंख खराब हो जाए ऐसे क्वेश्चन पढ़ने में। <laughs> बोलिए आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का? तो क्या होगा मेरे पास, यदि मैं आपके पास स्टेटमेंट फर्स्ट के होमोजेनियस एनिसोट्रोपिक सॉइल के लिए काम करते हैं, बिल्कुल सही बात है। लोड एक्टिव फाउंडेशन कॉन्सेंट्रिक, सही बात लिखा हुआ है, जो आपका टी लोड होता है वो कॉन्सेंट्रिक पे लगता है, जबकि आपका जो एम लगेगा वो आपका किस पे लगेगा, इसेंट्रिक पे लग सकता है। तो आपका फोर्थ ऑप्शन सही है। फोर्थ ऑप्शन किस में आ रहा है, एक में ऑप्शन में आ रहा है, एंड डी इसका आंसर फॉर this question. ये क्वेश्चन बड़े सिंपल होते हैं, बस देखने में आपको बड़े लगते हैं, देखने में आपको बड़े लगेंगे। गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग। चलिए नेक्स्ट करिए। A wall of sixty-six meter high has a smooth vertical back and the retaining sand as a backfill which is submerged. The sand has a gamma gamma set आपको दिया हुआ है इतना एंड फाइव आपको दिया हुआ है thirty degree. Total active earth pressure की वैल्यू पूछी गई है। बोलिए, यूपी ट्रिपल एस सी का बैच नया अभी जल्दी स्टार्ट होगा। चलिए अब बात करेंगे, देखो यदि मैं आपके पास एक सिक्स मीटर हाई की बात कर रहा हूँ, मेरे पास एक रिटेनिंग वॉल है जो मेरी छह मीटर की है, ठीक है, और बोल रहा है यहाँ से कि आपके पास रिटेन्ड है सैंड बैकफिलिंग की गई है, मतलब आपका फाइव आपको दिया हुआ है, सी आपका जीरो हो गया, और गामा सेट आपको ये दिया हुआ है। ये बोल रहा है कि जो सोइल है वो आपकी सबमर्ज है, मतलब वाटर टेबल यहाँ पे लाई कर रही है, तो गामा सेट आपका twenty kilometre per metre cube है। तो यदि मैं यहाँ से आपके पास पी एक्टिव प्रेशर कैलकुलेट करता हूँ तो ये के इंटू सिग्मा इफेक्टिव हो जाएगा और आएगा तो जीरो हो जाएगा, ठीक है, आएगा तो आपका जीरो हो जाएगा। तो ये के तो के की वैल्यू कितनी रहेगी मेरे पास, वन बाई थ्री हो जाएगी, किसके लिए, थर्टी डिग्री के लिए। और सिग्मा इफेक्टिव कितना रहेगा मेरे पास, ट्वेंटी तो मेरे पास है ही ये, माइनस के आप क्या करो, मैं इसको दस कर लेता हूँ, ठीक है, क्योंकि कैलकुलेशन करनी आसान हो जाएगी, इंटू सिक्स हो जाएगा मेरे पास ये, तो ten into sixty by thirty three हो गया ये तो, ठीक है, तीन दूनी छः हो गया, तो this is equals to two hundred हो गया मेरे पास ये, two hundred kilonewton per metre square मेरे पास ये हो गया। क्या आंसर मैच कर रहा है, क्या आपका आंसर मैच कर रहा है कोई? Sir this is class for L D C, no. बोलो आंसर आगे क्या किसी का नन ऑफ these आ रहा है। अब देखो इनमें से कोई ऑप्शन मैच नहीं कर रहा। अब यदि आप देखो एक्टिव प्रेशर की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो ठीक है, तो एक्टिव प्रेशर तो मेरे पास यही हो गया, लेकिन यदि बोला जाए कि अपथ्रस्ट कैलकुलेट करो तो फिर बात होती, और क्या होता है फिर आपका जो डायग्राम है वो ये बनता कि वन अपॉइंट टू करते इंटू जो मेरे पास value I two hundred into six आता, तो फिर मैं बोलता ये कि मेरे पास जो आंसर है वो आ सकता है कुछ, बट यहाँ पे आपके पास क्या है, और यहाँ पे जो वैल्यू आती है वो किलोन्यूटन पर मीटर में आती, किलोन्यूटन पर मीटर में आती है वैल्यू। सर सी होगा one twenty one twenty one twenty, Kullu बस पता नहीं क्या कहाँ का रट के आ जाते हैं सवाल बालकन।
बस अब नहीं कहते रहो सिक्सटी होगा, कोई कहेगा फोर्टी होगा, कोई कहेगा थर्टी होगा। नू बताओ गलती कहाँ है इसमें, बस नू बता दो। अब गांव की भाषा में बताई नहीं पड़ेगा तुम्हें। सर वाटर को तो माइनस करो, बताओ गलती क्या है इसमें। अब देखो ये गलती आपकी होगी एग्जाम में भी। अब यहाँ पे कुछ ना कुछ गलती हो गई है मेरे से और आप बता नहीं रहे मुझे गलती कहाँ है। जल्दी बोलो, एग्जाम में ऐसी गलती आपके एग्जाम में होगी। ट्वेंटी होगा ना सर, क्यों? सोइल तो बोली गई है आपके सबमर्ज सोइल है, बैकफिलिंग तो सबमर्ज है, तो वाटर कंटेंट तो लेना पड़ेगा यहाँ पे, वाटर टेबल तो लेनी पड़ेगी भैया। अब नू बताएंगे ना ये बालक। अरे भैया देखो, जब आप एक्टिव प्रेशर कैलकुलेट कर रहे हैं ना तो किलोन्यूटन पर मीटर में स्क्वायर में वैल्यू आ रही है आपकी। अब यदि आप इसको कैलकुलेट भी कर रहे हैं, वन बाई थ्री भी आप कर रहे हैं, ट्वेंटी माइनस के सिक्सटी भी आप कर रहे हैं, ठीक है। मान लो क्या किया आपने, ट्वेंटी माइनस के सिक्सटी कर दिया, इंटू सिक्स कर दिया, तो ये क्या हो गया मेरे पास। देखो मैं बताऊँ, देखो गलती कहाँ हो रही है। गलती मेरे पास ये हो रही है, अब ये रफ भी ना हुआ है, रफ तो हो जाएगा वैसे, एक मिनट रुको। देखो मैं बता रहा हूँ आपको गलती कहाँ पे हो सकती है एग्जाम में, और गलती यहीं पे होगी। बच्चे भाग जाएंगे, बोलेंगे मास्टर पता नहीं कहाँ कहाँ पढ़ाता है फालतू की। देखो के के मेरे पास वन बाई थ्री है, और मेरे पास क्या है ट्वेंटी है, मेरे पास क्या है टेन है, और मेरे पास क्या है सिक्स मीटर की डेप्थ है। अब ये क्या होगा, ये तो मेरे पास एक्टिव प्रेशर है, लेकिन यदि मेरे पास क्या होगा, यदि मेरे पास वाटर टेबल यहां भी होगी तो पानी का जो प्रेशर है वो भी तो ऐड करेगा भैया, वो भी तो आपकी रिटर्निंग वॉल पे ऐड करेगा। तो gamma W gamma W into H भी तो आपको ऐड कराना पड़ेगा, ये आपको ऐड करना पड़ेगा साथ में। तो ध्यान रखें इस बात को। और उसमें के नहीं आएगा, वो अलग से आपका पोर वाटर प्रेशर है जो इस पे इसके रिटर्निंग वॉल पे एग्जर्ट करेगा। तो ये क्या होगा, मेरे पास वन बाई थ्री तो ये हो गया, मेरे पास टेन हो गया, मेरे पास सिक्स हो गया, तो तीन दूनी छह तो मेरे पास ये हो गया, टेन ये मेरे पास हो गया, एंड सिक्स मेरे पास ये हो गया। अब बताओ कितना आ रहा है ये, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखेंगे कि गामा डब्ल्यू इंटू एच ये पोर प्रेशर भी आपके रिटर्निंग वॉल पे आके एक्ट करेगा, क्योंकि हम यहाँ पे इफेक्टिव स्ट्रेस कैलकुलेट नहीं कर रहे हैं, हम आपकी वो स्ट्रेस कैलकुलेट कर रहे हैं, वो प्रेशर एक्ट कर रहे हैं जो आपके रिटर्निंग वॉल पे एक्ट करेगा जब इसका एक्टिव प्रेशर को बनाएंगे, ठीक है। यदि आप किसी पॉइंट पे वर्टिकल स्ट्रेस कैलकुलेट करते हैं तो वर्टिकल स्ट्रेस कैलकुलेट करते हैं इस पॉइंट पे, लेकिन क्या है आपको इसका प्रेशर का एक फोर्स जो इधर एग्जर्ट करेगा उस पर काम करना है। अब भूल गए होंगे सब कुछ, अब भूल गए होंगे तो आंसर तो नन ऑफ these ही आएगा, बट डी इसका आंसर फॉर this question, ठीक है। अब यदि बात समझ में आई तो ओपी लिखेंगे, यदि मेरी बात समझ में आई तो ओपी लिखेंगे। ऐसे क्वेश्चन में गलतियां होंगी और रट के इनके आंसर दे रखे कुछ बुकों में, और फिर आप रटते रहो उन क्वेश्चनों को। चलो <clears throat> question में आपसे बोला गया है the modern electronic tachometers are combinations of electronic theodolite, electronic data collector. अब देखो टैकोमीटर जो मैं मॉडर्न इलेक्ट्रॉनिक्स को यूज करता हूं, ठीक है। अब देखो कुछ बच्चे मानने को तैयार ही ना है, बुक का ही one by two one by three लिख लिख के भेज रहे हैं। अब यूनिट तो चेक कर ले भाई उसकी, अब क्या बोलूं मैं इसको।
चलिए क्वेश्चन में आपसे बोला गया है कि यदि मैं आपके बोलूँ तो modern electronic tachometers are combinations of electronic theodolite, electronic data collectors and electronic distance measurement. तो क्या होता है, जो टैकोमीटर होते हैं वो टैकोमीटर आपके पास हिली एरियाज में यूज करते हैं, लेकिन क्या होता है यदि मैं मॉडर्न इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करूं तो इसमें क्या होता है, जो टैकोमीटर्स आएंगे वो आपके थियोडोलाइट, डाटा कलेक्टर्स और ई डी एम, इसको बोलते हैं आपके पास इलेक्ट्रॉनिक डिस्टेंस मेजरमेंट डिवाइस, इन सब का कॉम्बिनेशन पे काम करता है। एंड डी इसका आंसर फॉर this question. ठीक है, तो नाम ध्यान रखेंगे, वेरी सिंपल नाम है, ये आपके एग्जाम में आ सकते हैं। चलिए करिए, जल्दी करिए, बहुत सिंपल सवाल है। In chain surveying perpendicular to the chain line are set out by a theodolite, prismatic compass, chronometer and the optical square. जल्दी बोलो। और भैया लाइक वाइक कर दिया करो वीडियो को, बताओ सौ से ऊपर जा रहे हैं वॉचिंग भी, बट ये बालक लाइक ना करेंगे, मत करो भैया लाइक, डिसलाइक और मार दो दो तीन, जब तुम्हें कुछ करना ही ना। चलिए बताइए आंसर क्या हुआ इस क्वेश्चन का। देखो मैं बात करूंगा इसका, in a chain surveying the perpendicular to the chain line में बस क्या होगा, जब भी आपको परपेंडिकुलर ऑफसेट पे काम करना है तो you are work on the optical square पे काम कर सकते हैं, क्रॉस स्टाफ पे काम कर सकते हैं। ठीक है, तो इन पे हम काम कर सकते हैं, फ्रेंच पे भी काम कर सकते हैं, लेकिन जो थियोडोलाइट होगी, प्रिज्मेटिक कंपास होगा, क्रोनोमीटर होता है, ये सब काम नहीं करता है। Set out the right angle only optical square the cross staff आपका इस पे काम करता है। ठीक है, दो एक ने डिसलाइक मार दिया, चलो बढ़िया है। चलो least count of the levelling staff is, जो आपका लीस्ट काउंट होता है लेवलिंग स्टाफ वो कितना होता है? मतलब ये बालक कहां से आ रहे हैं इतने इतने, मतलब प्रजाति समझ में आ रही, प्रजाति कौन सी है? एक कह रहा है लाइक तो बहुत करते हैं पर आती नहीं है, मिलती नहीं है। ये देखो आशिक आवारा, एक तरफा प्यार वाले हैं। चलिए बताइए, देखो जब मैं आपके पास लीस्ट काउंट की बात करूंगा लेवलिंग स्टाफ की, तो जो लीस्ट काउंट मतलब क्या होता है, जो आपकी स्मॉलेस्ट मेरी वैल्यूज रहेगी जिसको मैं स्पेसिफाइड कर सकता हूँ, जिसको मैं मेजर कर सकता हूँ, वो कौन सी है मेरे पास, वो आपकी पांच एम एम होती है इन the levelling staff पे। एंड बी इसका आंसर फॉर this question. चलिए क्विकली जल्दी जल्दी करेंगे, बताइए, बहुत ही मस्त क्वेश्चन है, जिसने ये क्वेश्चन कर दिया ना उसे क्या दे सकता हूं मैं, अब मैं कुछ ऐसा बोल दूं, चलो कोई बात नहीं, उसका वो आज का विनर है, आज ही क्लास का विनर है वो, जिसने इस क्वेश्चन का आंसर सही दिया है, जिसने इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो सही दिया है, वो आज क्लास का विनर, उसका नाम यहां पे लिखा जाएगा। चलिए क्वेश्चन का जवाब दीजिए, क्या आंसर है इसका। बहुत ही मस्त क्वेश्चन है and it's very simple question.
क्वेश्चन में आपसे बोला गया है, क्या बोला गया क्वेश्चन में आपसे? तो चीटिंग चीटिंग कर लेंगे वाला की, सबका आंसर आना चाहिए पहले। देखो बात करेंगे the back side reading on the benchmark and the R L of one fifty metre. मेरे पास क्या है, एक बेंचमार्क मैंने माना, वहां पे मेरे पास क्या है, यहाँ पे स्टाफ रखा हुआ है और उसकी आर एल की वैल्यू मेरे पास क्या दी हुई है, वन फिफ्टी मीटर दिया हुआ है। और यहां से आपने बैक साइड रीडिंग को कैलकुलेट किया और वो रीडिंग आपकी माइनस की आई। अब कैसे आई माइनस की मुझे नहीं पता, पर रीडिंग आपकी माइनस की आई, ठीक है। तो हमको कुछ नहीं पता, पर रीडिंग माइनस की आई तो आई, हम कुछ नहीं कर सकते उसमें, ठीक है। दूसरा क्या है मेरे पास, दूसरा लिखा हुआ है यहाँ पे कि the erected staff reading on the top of workshop floor. अब वर्कशॉप फ्लोर तो मेरे पास यही है, अब इसके ऊपर क्या किया आपने एक रीडिंग को और कैलकुलेट कर लिया, तो ये आपका one point four five zero है, ठीक है। और यहाँ पे आपका आर एल पूछा गया है। अरे ये इरेक्टेड दिया हुआ है, इन्वर्टेड नहीं दिया हुआ है। वाला सोच रहे हैं इन्वर्टेड दिया हुआ है, और चाप दिए हैं क्वेश्चन वो इन्वर्टेड स्टाफ वाला, हम जो पढ़े थे बहुत साल पहले इन्वर्टेड स्टाफ वाला, उसको ही चाप दिए हैं, ठीक है। यहाँ पे स्टाफ उल्टा नहीं रखा हुआ है, इरेक्टेड रखा हुआ है। <laughs> अब पेल दो। अब देखो मेरे पास क्या होगा, यदि मैं आपके पास हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट कैलकुलेट करूंगा तो मेरे पास क्या होगा, आर एल यहाँ पे रखा हुआ है प्लस के जो आपकी बैक साइड रीडिंग है उसको ऐड करूंगा, तो वन फिफ्टी मेरे पास ये हो गया और मेरे पास two point two five zero मेरे पास ये हो गया। तो यहाँ से मेरे पास हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट क्या होगी और नीचे आ गया। मतलब क्या है कि ये जो मेरे पास पार्ट है ये ऊपर चला गया और ये जो रीडिंग है नीचे आ गई। तो ऐसा हो सकता है कि मेरे पास क्या हो कि स्टार्टिंग में जो स्टाफ रखा हुआ है वो इन्वर्ट रखा हुआ है, स्टार्टिंग में जो मेरे पास स्टाफ रखा हुआ है इन्वर्ट रखा हुआ है, तो मेरे पास ये आ जाएगा। अब इसमें से आप one point four five zero minus कर दीजिए और भी, तो जो आपका आंसर रहेगा वो आपके पास क्या रहेगा, वो आपका रहेगा R L of B point. R L of B point मेरे पास क्या रहेगा, ये वाला रहेगा। ये बताओ कितना आ रहा है, अब तो बता ही दोगे तुम। <clears throat> कितना आंसर आ रहा है, बी आ रहा है। सबने चीटिंग कर ली, ए बालक चीटिंग चीटिंग खोरो तुम सब, ए बिल्कुल मजा नहीं आया। तू बी आपका क्या आंसर है? चलो हाँ, रुपेश का सही था, रुपेश का मैंने देखा भी था, रुपेश सही है। तो रुपेश है आज के विनर। मैंने देखा सबसे पहले रुपेश ने किया था, मेरी जहां तक नजर गई। तो रुपेश भैया <clears throat> repeat sir, repeat, अब बाद में देख लेना खोल खोल के एक दो बार कि क्या आया, ठीक है। अरे स्टार्टिंग की जो रीडिंग है आपके टॉप फ्लोर की बात की गई है, फ्लोर पे बात कर रहा है वो, आपसे आपके सीलिंग पे बात नहीं कर रहा है। क्वेश्चन आपने वही पढ़ रखा है, दिमाग में वही लगा हुआ है कि आपका जो सीलिंग पे रखी हुई चीज है उस पर हम काम कर रहे हैं, but this is not the working of ceiling, ठीक है।
चलिए, if n is a number of side of a traverse while theodolite traversing the sum of interior included angle should be. पांच रुपए की चॉकलेट। चलिए आंसर बताइए, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? मजा आया आपको? मजा आएगा देखो। चलो, if n is a number of side of the traverse while theodolite traversing the sum of the interior included angle मेरे पास क्या होगा? वेरी सिंपल क्वेश्चन है ये तो, सभी कर दो यार, इसमें भी गलती करोगे तो भैया तुम्हारा नाम मैं नहीं कहीं कहीं लिखा जाएगा, ठीक है। आपका नाम लिखा जाएगा टॉयलेटों के, टॉयलेट पता क्या होते हैं, जहाँ पे टॉयलेट करने जाते हैं ना, कभी कहीं भी हॉस्टल में रुके हो तो वहां पे भी लिखे होते हैं कुछ कुछ नाम, तो वहां पे लिख देते हैं नो, जो आप गलती करोगे यहाँ पे तो। तो आंसर क्या है इसका? आंसर हो जाएगा two n minus k four into nine degree for the interior angle. Exterior के लिए आपका two n plus k four into nine degree होता है, ये आपका नंबर ऑफ साइड्स रहेंगे। एंड ए इसका आंसर फॉर this question. ये चलिए, what will be the curvature correction for the staff reading in leveling for a distance of one thousand meter? <clears throat> चलिए बताइए आंसर क्या है इसका। क्वेश्चन में आपसे बोला गया है what will be the curvature correction for the staff reading in the levelling for a distance of one thousand metre. अब देखो क्या होगा मेरे पास, यदि वन थाउजेंड मीटर की मैं बात करूं तो आ, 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 कुछ होता है क्या sir? Two m two minus k four n कुछ होता है क्या? हमें ना पता भाई, हम तो पढ़े ना इतने पढ़े लिखे होते तो यही होते। चलो तो ध्यान रखिए इस बात को, यदि मैं आपके कर्वेचर करेक्शन की बात करूं, if I have to work on curvature correction that equals to minus k zero point zero six seven three D square होता है क्या? नहीं जी, ये नहीं होता, ये कंबाइंड करेक्शन होता है। जो कर्वेचर करेक्शन होता है वो कितना होता है? Zero point zero seven eight five D square होता है। भाई अब गलतियां कर दी होंगे बालक। Zero point zero seven eight five, और ये क्या आपके पास जो डी होगा वो किलोमीटर में होगा, that equals to one square, तो आंसर हो जाएगा कितना? Zero point zero seven eight five and B इसका आंसर फॉर this question. और जो आंसर ए दे रहे हैं उनके लिए रिप, अब क्या कर सकते हैं हम। अब seventy eight point five zero भी आ रहा है आंसर, अब क्या कर सकते हैं? सेवेंटी, अरे भैया ये किलोमीटर में होती है डी की वैल्यू, यहाँ पे मीटर में दी हुई है, घास जा रही है और दिमाग पता नहीं कहाँ है, उल्टा उल्टा बोलो। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, होता है होता है। चलिए, spire test is carried out for the permanent adjustment of, जो आप स्पायर टेस्ट करते हैं, जो आपका स्पायर टेस्ट आप करते हैं वो स्पायर टेस्ट आप डंप लेवल के लिए करेंगे, ऑटो लेवल के लिए करेंगे, टिल्टिंग लेवल के लिए, नन ऑफ this. जल्दी बताइए क्विकली।
<laughs> चलिए बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। अब जो ए बता रहे हैं, अरे भैया जो स्पायर टेस्ट होता है वो हम यूज करते हैं थियोडोलाइट के अंदर। किसके अंदर यूज करते हैं? थियोडोलाइट के अंदर यूज करते हैं कि जो आपकी हॉरिजॉन्टल एक्सिस है वो आपकी वर्टिकल एक्सिस के ट्रूली परपेंडिकुलर रहे। And this is a part of the theodolite test. ये आपके एडजस्टमेंट होता है थियोडोलाइट के। यहाँ पे ना तो इसके रहेंगे ना इसके रहेंगे ना इसके रहेंगे। आंसर रहेगा डी एंड डी इसका आंसर फॉर this question. आज तो बहुत मजा आ रहा है क्वेश्चन करवाने में, पता नहीं क्यों। चलिए ये करिए, a line join the point of equal elevation on the surface of earth are known as. चलिए क्वेश्चन में आपसे बोला गया है a line join the point of equal elevations on the surface of earth are known as isohyet, isogenic, isonic and the contour lines. तो क्या है मेरे पास आंसर? ध्यान रखेंगे जो सेम एलिवेशन की मैं बात करूंगा, ध्यान रखें इस बात को। तो क्या होगा यदि मैं आपके सरफेस ऑफ अर्थ की बात करूंगा, सेम एलिवेशन की बात करेंगे तो that is called the contours and D इसका answer for this question. Contour आपका सेम रहेगा तभी हम काम करेंगे। आइसोहाइट्स क्या होते हैं? जो आपके सेम रेनफॉल रेनफॉल जो आपके पास सेम रहती है उनको जोड़ता है। रेनफॉल आपका सेम रहेगा उनको जोड़ेगा, ठीक है। कैचमेंट में जो रेनफॉल सेम होती है उनको जोड़ता है। ये करिए, ठीक है। What is the magnetic declination at a place if the magnetic bearing of the sun at noon is the place is one eighty six degree? Very simple सवाल है ये तो, अपने आप कर दो यार इसका, मैं नहीं करूंगा। This your homework, एक मैं करवा चुका हूं, एक अपने आप दे दिया हूं, अपने आप करके लाओ भैया, हम एक जैसे सवाल बार बार नहीं करवाएंगे। बताओ आंसर क्या है इसका, अपने आप देख के लगा दो यार ये तो अब, ठीक है। तो ये होमवर्क है, अपने आप करके लाना, हम नहीं कराएंगे, हमको माफ कर दीजिए, बार बार एक जैसे सवाल करवाते रहे बस। चलो क्वेश्चन में आपसे बोला गया the process of locating the instrument station occupied by the plane table from the station whose positions have already been plotted in the plane is known as orientation, radiation, intersection, the resection. बोलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ध्यान रखिए इस बात को कि देखो आप डिफरेंट टाइप के मेथड पढ़ते हैं, ओरिएंटेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन क्वेश्चन में आपसे ये नहीं पूछा गया, क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि आपके पास क्या है, आपके पास एक प्लेन टेबल पे पहले ही मैप बना हुआ है और वहां पे डिफरेंट टाइप के जो पॉइंट्स हैं वो आपके पास स्पेसिफाइड है, ठीक है। अब इनको देख के आपको अपनी जो मेजरमेंट करना है, जो आपका फील्ड में मेजरमेंट करना है, इनको देख के करना है। तो that is a part of resection का पार्ट होता है। क्या होता है ये ये आपका पार्ट होता है रिसेक्शन का। जब आपको पहले से ही ऑलरेडी आपके मैप पे, आपकी शीट पे जो आपके पास पॉइंट है ग्राउंड पे वो प्लॉटेड हो और उनके बिहाफ पे हम चेक करते हैं कि वो पॉइंट आपके यहाँ पे लाई कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, that is called the resection.
ठीक है, जो आपका रेडिएशन होगा, जो आपका ट्रावर्सिंग होगा, ये हम क्या करते हैं, प्लॉटिंग के लिए यूज करते हैं, प्लॉटिंग के लिए यूज करेंगे। और इंटरसेक्शन मेथड जो यूज करते हैं किसके लिए करेंगे, इनएक्सेसिबल एरिया के लिए यूज करते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। फॉरेस्ट के लिए इसको यूज कर सकते हैं, ये सब बातें आपको पता है। ये करिए। अब एस्टिमेशन कॉस्टिंग भी आ रहा है, हाँ टू पॉइंट थ्री पॉइंट बीस के पार्ट होते हैं। चलिए अब क्वेश्चन में आपके आ रहा है salvage value is defined as, तो एस्टिमेशन भी आ रहा है आपके एग्जाम में, तो एस्टिमेशन क्वेश्चन भी कर लीजिए। सैल्वेज वैल्यू कौन सी होती है? The value of dismantled material of the property at the end of the utility period. बोलिए। तो देखो यदि मैं बात करता हूं सैल्वेज वैल्यू की, तो सैल्वेज वैल्यू वो होती है कि value of dismantled material of property at the end of utility period नहीं होता है। मतलब क्या है कि अभी तक आपका जो मटेरियल है वो आपका डिसमेंटल नहीं हुआ है, तो सैल्वेज वैल्यू होगी। यदि वो डिसमेंटल हो गया है तो वो आपकी स्क्रैप वैल्यू होती है। तो ये तो आपका स्क्रैप वैल्यू का पार्ट है, जो ए वाला लिखा हुआ है आपका स्क्रैप वैल्यू है। तो बी आपका मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर रहेगा। और value of the property of shown in the account book in the particular year, इसको हम बोलते हैं बुक वैल्यू। क्या बोलते हैं इसको? इसको हम बुक वैल्यू बोलते हैं। नाम तो सुना ही होगा book value, this is called the book value. ठीक है, चलिए इसे करिए। The right and the privilege which an owner of the property enjoy through the owner through over the property of another is known. Through or owner the owner the property of another is known as. ये पूछ रहा है आपके पास एक राइट होता है, एक प्रिविलेज होता है, जो आपके किसी भी ऑनर की आपने प्रॉपर्टी ली, उसको आप कुछ टाइम तक उसकी प्रॉपर्टी में कुछ भी काम कर सकते हैं, उसको एंजॉय कर सकते हैं। वो कौन सा राइट होता है? This is called the lease right, जो आप किराए पे दे देते हैं, है ना। जैसे हम जब अपना ऑफिस बनाते हैं तो किराए क्या करते हैं, किराए पे लेते हैं, वहाँ डिफरेंट टाइप के आपके पास क्या बनते हैं, फ्लैट प्लान लगाएंगे, आपका स्मार्ट बोर्ड लगाएंगे। तो क्या कहते हैं कि जगह उसकी है पर मजे हम उस चीज के ले रहे हैं, तो क्या बोलते हैं इसको, लीज वैल्यू देते हैं, बस उसके बदले हमें आपको उसका पैसा देना होता है। And this called the lease right. And B is answer for this question. ये करिए। क्वेश्चन नंबर अठासी करेंगे। The unit measurement of the earthwork in the surface excavations exceeding one point five meter in the width as well as as a ten square meter on the plan but not exceeding thirty centimeter depth. ये पूछ रहा है कि मैं एक अर्थवर्क कर रहा हूं जिसमें मुझे एक्सटेंशन करनी है और उसकी जो विड्थ है वो वन पॉइंट फाइव मीटर से ज्यादा एक्सीड नहीं करेगी, है ना, और जो प्लान एरिया वो आपका टेन मीटर है, not exceed the thirty centimetre in depth. देखो क्या होता है, इसमें भी आपके दो केस होते हैं। क्या होंगे इसमें भी आपके दो केस होंगे। इजमेंट क्या होता है? इजमेंट होता है कि आपके पास इजीली अवेलेबल जो आपके पास, आपने क्या किया, मान लो कि आपने एक जमीन ली और उसको उसको आपने किसी को किराए पे दिया, तो जब आपका जो बंदा लेने वाला होगा वो ईजमेंट पे डिपेंड करेगा कि वहां पे लोकेलिटी कैसी है, है ना, उस पर डिपेंड करेगा, नहीं तो लेगा ही नहीं। मान लो क्या आपने किसी ऐसे एरिया में ले लिया कि वहां पे तक रीच ही नहीं है, वहां पे जा नहीं सकते लोग बाग, तो that is not a easement.
देखो क्या होता है, जब भी मेरे पास जो डेप्थ रहती है, यदि वो डेप्थ आपकी थर्टी मीटर से कम है, लेस देन थर्टी मीटर है, तो जो आप जितना भी एक्सटेंशन कर रहे हैं थर्टी मीटर से कम है, तो आप जितना भी मेजरमेंट कर रहे हैं वो मीटर स्क्वायर में करते हैं। यदि आपकी जो डेप्थ है, यदि वो आपका थर्टी मीटर से बढ़ जाए, thirty centimetre sorry thirty metre तो बहुत बड़ा हो जाएगा, थर्टी सेंटीमीटर से यदि आपकी जो डेप्थ है वो ज्यादा हो जाएगी, तो हम जो ये मेजरमेंट करते हैं वो मीटर क्यूब में करते हैं। क्योंकि क्या होता है, जो डेप्थ होता है वो आपका प्राइमरी फैक्टर हो जाता है जब आपके पास जो डेप्थ रहेगी वो थर्टी सेंटीमीटर से ज्यादा वेरी कर जाएगी। तो यदि आप बात करें not exceed thirty centimetre, तो हम बोल देंगे स्क्वायर मीटर में आप काम कर सकते हैं। And B is answer for this question. ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। चलिए ये करिए। What committee of recommended that the allowance of ten percent of the prime cost as a contractor profit would be reasonable? ये पूछ रहा है कि वो कौन सी कमेटी होती है, which committee के करस्पॉन्डिंग हम ये बात करते हैं कि जो भी आपके कॉन्ट्रैक्ट मिला उसमें दस परसेंट कॉन्ट्रैक्ट का कॉन्ट्रैक्टर को जो हम पैसे देंगे उसका प्रॉफिट रहेगा। बोलिए कौन सी कमेटी होती है वो? तो this committee is called the rate and cost committee. Nineteen fifty seven के अकॉर्डिंग हम इस पे काम करते हैं। सी पी डब्ल्यू डी नहीं काम नहीं करता इस पे। सी पी डब्ल्यू डी एक गवर्नमेंट बॉडी है, ठीक है, और वो क्या करता है, वो कॉन्ट्रैक्ट देता है, लेता नहीं है कॉन्ट्रैक्ट, वो कॉन्ट्रैक्ट देगा। ठीक है, तो ए is answer for this question. ये करिए, ये आपका होमवर्क देता हूं मैं, very simple question, this is homework, और सबको करके लाना है। ठीक है, ये आपका होमवर्क है, सभी बालकों को करके लाना है क्वेश्चन, सभी को। Very interesting question, very simple question, बस आपको करके लाना है। मैं ही चाहता हूं अपने आप करो आप, ठीक है, क्योंकि क्या है कि एक दो क्वेश्चन घर को घर के लिए देने चाहिए, उससे आपको पता, मुझे पता चल जाता है कि बच्चे कितना देख रहे हैं वीडियोस को और कितना सीरियस ले रहे हैं। अब क्या है, कोई कमेंट नहीं करता, मत लो सीरियस, मैं भी सीरियस नहीं लूंगा, फिर मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो मैं सह नहीं पाता। ठीक है, मत करो। चलिए ये करिए। <clears throat> चलिए क्वेश्चन में आपसे बोला गया for the following statement select the most appropriate statement, Westergaard analysis for stress computation within the soil mass. अब क्या करेंगे आपके पास, चलिए क्वेश्चन में आपसे बोला गया है कि आपका जो वेस्टरगार्ड एनालिसिस है फॉर the stress computation, वो उसमें से कौन सा स्टेटमेंट आपका सबसे ज्यादा मोस्ट अप्रोप्रिएट है। तो load surface and the soil being homogeneous and isotropic, line load at the surface and soil being homogeneous and non isotropic, point load surface and soil being homogeneous and non isotropic, ठीक है, and the line load surface and the soil being non homogeneous and and isotropic. बोलिए आंसर क्या रहेगा इसका? ध्यान रखें इस बात को, यदि मैं आपके पास वेस्टरगार्ड एनालिसिस की बात करता हूं तो ये आपकी स्ट्रेटिफाइड सॉइल के लिए स्पेसिफाइड होता है। किसके लिए? स्ट्रेटिफाइड सॉइल के लिए स्पेसिफाइड होता है। और स्ट्रेटिफाइड सॉइल ये बोलता है कि जो सॉइल है वो आपकी होमोजीनियस हो सकती है, बट आपकी नॉन आइसोट्रोपिक रहेगी, that is non isotropic soil की बात हम करते हैं यहाँ पे। तो पॉइंट लोड क्या होगा, आपके सरफेस पे रहेगा और वहां पे जो सोइल रहेगी वो आपकी होमोजीनियस और नॉन आइसोट्रोपिक। नॉन आइसोट्रोपिक मतलब क्या होता है, property are different in all directions. जो आपकी थ्री डायरेक्शंस होगी उनमें आपकी जो प्रॉपर्टीज होगी वो डिफरेंट डिफरेंट होती है। And C is answer for this question, C आपका करेक्ट आंसर है। ठीक है, आज के लिए काफी है इतना ही। कल मैं क्वेश्चन लेके आऊंगा हार्ड मशीन्स के भी, तो आपको करने हैं। ये टू फिफ्टी प्लस क्वेश्चन है, इसमें मैं नाइनटी वन क्वेश्चन करा चुका हूँ। ठीक है, नाइनटी वन क्वेश्चन मैं करा चुका हूँ, टू फिफ्टी प्लस क्वेश्चन मुझे कराने हैं आपके N W D A के लिए। कल मैं आपको मिलूंगा आठ बजे। इसकी जो पी डी एफ है वो आपको मिल जाएगी Telegram group everexam tech, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। Sir D F C L S N J E oriented questions लाइए फॉर डिग्री प्रेजेंटली, ये सब सबसे बड़ी वैकेंसी है। अच्छा ठीक है ठीक है, करता हूँ मैं उसके लिए भी। अब क्या ना कि देखो डिफरेंट टाइप के जो बच्चे हैं ना वो ये बोल रहे हैं कि है ना अब अलग अलग एग्जाम के लिए अलग अलग तरीके की वो लाइए। अब यदि मैं ऐसा बनाना स्टार्ट करूंगा तो समझ रहे हो मेरी बात कि मैं पूरे दिन फिर क्लास क्वेश्चन प्रैक्टिस चलती रहेगी, कभी इसका कभी इसका कभी इसका, तो मुझे थोड़ा सोचना पड़ेगा इसके लिए। तो टू पॉइंट प्रॉब्लम पे काम करना है, टू पॉइंट प्रॉब्लम पे काम करना है आलोक जी, तो मैं करूंगा वैसे इसके लिए कुछ ना कुछ सोचा है मैंने, जिससे क्या होगा सब कुछ कवर हो जाए। जितने भी बच्चे प्रिपरेशन कर रहे हैं, क्योंकि बच्चे एक, एक ही तैयारी नहीं कर रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे डिफरेंट टाइप के bpsc की तैयारी कर रहे हैं, कुछ आपके यूपी ट्रिपल एस सी की तैयारी कर रहे हैं, कुछ बच्चे आपके एन डब्ल्यू डी कर रहे हैं, कुछ बच्चे आपके dfccil कर रहे हैं, तो सबके लिए सबको लेके काम करेंगे। ठीक है, तो कल मैं कुछ नए जो क्वेश्चन हैं वो लेके आऊंगा, जिससे अभी क्या है कि एन डब्ल्यू डी चलने दो आपका फर्स्ट अगस्त तक, उसके बाद हम डिफरेंट टाइप का जो मैकेनिज्म है जिससे क्या होगी और सब बच्चों के लिए बेनिफिशियल हो, उस पर काम करेंगे। ठीक है, चलिए मिलते हैं फिर आपको नेक्स्ट क्लास में। आज की जो वीडियो है वो आपको कैसी लगी, please like share subscribe our channel, और saurab sir से मिलवाएंगे आपको, टेंशन मत लीजिए। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद जय भारत।